आइए समझते हैं display Technology की हिस्ट्री को, जो कि शुरू होती है blackboard से और आज तक ये पहुंचती है interactive flat panel के दौर में। ट्रेडिशनल जो display Technology है क्लासरूम में हम यूज़ करते रहे हैं blackboard है। Blackboard एक क्लास के फ्रंट की दीवार को काला कलर करके उस पर चौक से यूज़ किया जाता था। <clears throat> इस इमेज में आप देख सकते हो, इसमें कुछ ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं चाहिए, एक दीवार ब्लैक कलर और उसके बाद एक चौक एंड डस्टर। तो लंबे समय से हम स्कूलों में इसको यूज़ करते आ रहे हैं। इसकी जो लिमिटेशंस ये रही हैं कि इसकी डिस्प्ले क्वालिटी बहुत पुअर है। कई बार तो बच्चे पीछे बैठे इसको देख भी नहीं सकते थे, पिछले बच्चों को, बैक बेंचर्स को बड़ी प्रॉब्लम होती थी। इस इमेज में भी आप देख सकते हो कि जो बैकग्राउंड है वो वाइटिश है और चाक जो बच्चा लिख रहा है वो इतना क्लियर नहीं है, तो लिखने में भी वे ये इतने स्मूथ नहीं थे। तो इसमें फंक्शन क्या है, सिर्फ टीचर लिख सकता है, दूसरा डायग्राम बना सकता है, कोई रेडीमेड स्टैंडर्डाइज पिक्चर्स मूवी वगैरह वो यूज़ नहीं कर सकता, इंटरेक्शन नहीं कर सकता, लैग की कोई प्रॉब्लम नहीं है। टाइम कंज्यूम इसमें बहुत होता है क्योंकि टीचर को लिखने के लिए जितना टाइम चाहिए उतना लगेगा ही लगेगा। तो दूसरा डायग्राम बनाना है, उसकी एक्यूरेसी भी पूरी नहीं होगी और उसको बनाने के लिए भी टाइम काफ़ी लग लग जाता है। तो आई केयर की इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे सस्ता ये साधन है, एक या दो सौ रुपये में जो है एक दीवार को पेंट करके इसका यूज़ किया जा सकता है। लाइफ का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, जब भी ये फीका पड़ जाता है तो कलर कर लिया जाता था। इस Technology के बाद green board हमारे क्लासरूम में एंटर हुए, जिसकी बैकग्राउंड ग्रीन है और जिसको एक दीवार पर हैंग टांग दिया जाता था। इसको भी यूज़ करने के लिए इसको रिसोर्सेज क्या चाहिए, चाक और डस्टर। इसका फ़ायदा क्या हुआ कि स्मूथनेस बढ़ गई, इसकी डिस्प्ले क्वालिटी blackboard से जो दीवार पर होता था उससे बहुत अच्छी थी। टीचर को लिखने को जी चाहता था और पीछे वाले बच्चों की प्रॉब्लम काफ़ी सॉल्व हो गई कि उसको विजिबिलिटी हो गई। फंक्शन इसके बिल्कुल उससे मिलते हैं, मीन कि इस पर भी आप कोई भी पिक्चर नहीं शो कर सकते, मूवी नहीं दिखा सकते, इंटरेक्शन नहीं कर सकते। तो बाकी सब इसकी क्वालिटीज़ जो हैं blackboard से मिलती हैं। सिर्फ प्राइस है कि ये कम से कम दो तीन चार पाँच छः हज़ार सात हज़ार तक अकॉर्डिंग टू क्वालिटी ये मिल जाता है। जैसे कि एंटी ग्लेयर अगर आपने लेना है green board तो वो आपको वो सात आठ हज़ार का आता है। इसकी लाइफ भी कम से कम आ, मतलब पंद्रह साल आराम से निकल जाते हैं इससे। इसके बाद में इसके साथ ही जो टेक्नोलॉजी आई display Technology वो white board था। white board green board के बैक साइड में भी कई बार लगे होते हैं। white board की ये कंट्रीब्यूशन रही है कि स्मूथनेस green board से कहीं ज़्यादा अधिक हो गई क्योंकि इससे मार्कर से लिखा जाता था और इससे डस्ट की कोई प्रॉब्लम नहीं होती थी जो चौक के साथ होती थी। बेशक डस्टलेस चौक ने वो रिमूव की, लेकिन ये कम स्पेस में ज़्यादा लिखने के काबिल था। बाकी लिमिटेशन सेम रही कि इस पर ना picture, movie, PPT, PDF, Word, interaction ऐसा कुछ भी नहीं हो सकता। तो नेक्स्ट जो डिजिटल Technology ने एंटर किया तो digital Technology से पहले जो दूसरी टेक्नोलॉजी थी जिसे हम पिक्चर, मूवी, डायाग्राम के लिए यूज़ करते रहे हैं, वो है television. टीचर अपनी क्लास में television का प्रयोग करते थे किसी भी मूवी क्लिप या मूवी को दिखाने के लिए। ओवरहेड प्रोजेक्टर ट्रांसपेरेंसी से कोई इमेज है, कोई आपकी राइटिंग है, इमीडिएट प्रोजेक्ट हो जाती है दीवार पर, पर इसकी क्वालिटी वीक ही रही है। टीचर को इधर उधर मूव करना पड़ता है, कभी blackboard की तरफ, कभी प्रोजेक्टर की तरफ, और कभी उसकी सेटिंग करनी पड़ती थी। काफ़ी फंक्शनल प्रॉब्लम इनमें रही हैं OHP और television यूज़ करने में, इसकी सेटिंग करने में। तो लिमिटेशन इनकी क्या रही है कि पीपीटी, वर्ड, एक्सेल वगैरह इसमें आप यूज़ ही नहीं कर सकते। तो इसके बाद की टेक्नोलॉजी जो television OHP के बाद आई है, जिसने सबसे अधिक प्रभावित किया है क्लासरूम टीचिंग को, इंटरेक्शन को, display Technology को, वो है LCD projector. ये आप इमेज में देख रहे हैं कि ये, ये प्रोजेक्टर है, इसका प्राइस लगभग 20 से पच्चीस हज़ार के करीब होता है और ये लाइट थ्रू यहाँ करता है और पीसी के साथ जहाँ computer laptop के साथ अटैच होता है, जिसके ज़रिए ये इमेज को यहाँ डिस्प्ले करता है और टीचर इस इमेज को एक्सप्लेन करता है, इस पर बात करता है जैसे भी उसने टीच करना है। मोस्टली ये यूज़ होती रही है स्लाइड शेयर के लिए, पीपीटी प्रेजेंटेशन के लिए, मूवी के लिए, पिक्चर्स के लिए, रेडीमेड डायाग्राम के लिए। तो LCD projector ने बहुत ही ट्रेडिशनल Technology से मॉडर्न Technology में शिफ्ट करके बड़ी अचीवमेंट की, क्योंकि इसमें मूवीज़, पिक्चर्स आप बड़ी इजीली और बड़ी अच्छी क्वालिटी से दिखा सकते हो। आ, लेकिन आ, एक इसमें आप लिख नहीं सकते, एनोटेशन नहीं कर सकते ऊपर आप आप पॉइंटर से इशारा कर सकते हो, ऊपर नहीं लिख सकते। इससे आप इंटरेक्शन नहीं कर सकते। लैगिंग प्रॉब्लम की कोई बात ही नहीं है। तो जो भी अगर टीचर ने कुछ बनाना होता था फिर वो blackboard की तरफ जाता था, वो green board की, white board की, जो भी वो साथ में बोर्ड यूज़ करता है, तो वहाँ वो राइट करके फिर पीपीटी की तरफ आता था। आईज़ पर इसका भी इफ़ेक्ट होता है अगर कंटिन्यू यूज़ करते हैं, लेकिन उतना नहीं जितनी आज की टेक्नोलॉजी इफ़ेक्ट करेगी, वो आगे जाके हम डिस्कस करेंगे। तो इसकी लाइफ भी इसकी जो लाइट की लाइफ है उससे रिलेटेड है, वो लगभग मेरे ख्याल में चार पाँच हज़ार आवर्स होती हैं। इसके बाद जो उसी प्रोजेक्टर को एडवांस्ड किया गया interactive projector बना के, तीन चीज़ों को मर्ज कर दिया गया। ये white board है जो हमें पीछे देख के आए हैं, ये interactive projector है जो न्यू टेक्नोलॉजी है। उसके बाद पिछला प्रोजेक्टर था LCD projector जो इंटरेक्ट नहीं करता था, जो टच करने से नहीं चलता था, लेकिन ये प्रोजेक्टर है, इसकी ये लाइट सारे बोर्ड पर डिस्प्ले प्रोजेक्ट हो रही है। तो जहाँ भी इसकी लाइट पड़ रही है, ये स्टूडेंट्स या टीचर यहाँ भी टच करते हैं तो वो ऑपरेट होता है। तो ये हो गया प्रोजेक्टर, ये हो गया white board और इसके साथ laptop या computer एसोसिएटेड था। तीन मटेरियल रिसोर्स, आईसीटी रिसोर्सेज इनको चाहिए चलाने के लिए। आ, इसकी डिस्प्ले क्वालिटी जैसे LCD projector की थी उसी तरह से अच्छी थी। इस पर प्लस पॉइंट क्या हो गया कि आप राइट कर सकते हो, बड़ी स्मूथ राइटिंग होती है क्योंकि white board बहुत ही स्मूथ होता है, उसी एक्सपीरियंस अच्छा है। प्लस पॉइंट इसके हो गए कि आप फंक्शन इसमें क्या ऐड हो गए, आप picture, movie, PPT, word file, P PDF, JPG, कोई भी फाइल ओपन करके इसमें चला सकते हो। प्रॉब्लम इसमें क्या है कि स्पीड इसकी कम है, शिफ्ट टाइम बहुत है। अगर आपने बोर्ड से जहां आप लिख रहे हो वहां से आपने मूवी की तरफ शिफ्ट करना है, उसको ऑपरेट करना है, तो उसको थोड़ा टाइम लगता है। तो मूवी से आपने पिक्चर पर आना है, फिर टाइम लगता है। पिक्चर से आप आपने वर्ड फाइल खोलनी है, फिर उसको टाइम लगता है। उसके बाद आप ये नहीं पॉसिबल अच्छी तरह से कि आप बोर्ड पर साथ साथ में लिख के और साथ में आप पिक्चर या मूवी दिखा सको, ये लिमिटेशन रही है। सो लैग की प्रॉब्लम इसमें है। जैसे हम जब टच करते हैं तो लिखते हैं, उसके थोड़ी देर बाद जो लाइन है, जहाँ वर्ड है, वहाँ डिस्प्ले होता है तो आई पर इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। जैसे जितनी लाइट आर्टिफिशियल लाइट है, उतना ही इसका इफ़ेक्ट पड़ता है। इसकी कॉस्ट लगभग है सबसे पहले ये सेवेंटी थाउजेंड के करीब था, अब ये थर्टी फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड के करीब आता रहा है। तो जब स्मार्ट स्कूल का कंसेप्ट हुआ आ, चला तो ए, हमारे स्कूलों ने सबसे ज़्यादा इसको अपने एक क्लासरूम में लगाकर उसको स्मार्ट रूम कह दिया smart classroom कह दिया जहाँ उस स्कूल को स्मार्ट स्कूल कह दिया। तो इसकी लिमिटेशन काफ़ी थी लिमिटेड टीचर इसको यूज़ करते थे। तो इसकी लाइफ भी पाँच हज़ार आवर्स के करीब रहती है। तो जब भी इसकी लाइट फीकी पड़ जाती है तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसकी क्वालिटी जो है वो कम हो जाती है। एक जो डिफरेंट प्रॉब्लम इसमें आती है, ये शेडो आप देख रहे हो, जो ये प्रोजेक्टर या लाइट यहाँ से प्रोजेक्ट करता है तो जो शख्स यहाँ पर लिख रहा है उसकी शेडो भी इस पर पड़ेगी। अगली टेक्नोलॉजी ने इन चीज़ों को रिमूव करने की कोशिश की और इन चीज़ों को रिमूव करने के लिए, एडवांस करने के लिए थोड़ा सा चेंज फिर आया कि white board की जगह पर पैनल लगा दिया गया। आ, ये प्रोजेक्टर है, ये आप देख रहे हो, ये जो white board था उसकी जगह एक पैनल बना दिया गया, ये पच्चीस तीस हज़ार का तब था। तो इस पैनल पर ही ये सारी ऑप्शन दे दी गई कि पेन, इरेज़र वगैरह जो आपने लिखना है, फ़ाइल ओपन करनी है, इसके साथ ये computer अटैच्ड है। तो ये टेक्नोलॉजी ने इस interactive projector से थोड़ा एक्सटेंड किया, लेकिन इसमें भी लगभग वही प्रॉब्लम आती थी, लैगिंग की, शिफ्टिंग की, टाइम की, फ़ाइल खोलने की। उससे ये बेहतर था, लेकिन ये भी कई स्कूल्स ने लगवाए। इसका प्राइस लगभग एक लाख सवा लाख इसके करीब रहा है। इससे सो लेटेस्ट एडवांस्ड Technology ने क्या किया, जिसकी बात हमने करनी है, जहाँ तक आज हम पहुँच चुके हैं, कोविड के टाइम में पहुँच चुके हैं, जिसने सारा कुछ कन्वर्ज कर दिया है। जितनी जो प्रॉब्लम थी, जितनी हमारी उनको सॉल्व करने के लिए, जितनी टीचर्स की नीड थी उनको सॉल्व करने के लिए, मैक्सिमम डिजिटल ऑनलाइन इंटरेक्शन के लिए उन्होंने किस किस चीज़ को एक ही पैनल में बंद कर दिया, जिसको interactive flat panel हम कहते हैं। क्या क्या इसमें प्लस किया? एंड्रॉयड, आपको पता है आप फ़ोन यूज़ करते हो, television जो पैनल है लगभग वो television के सारे फीचर है, very smooth television. Okay, mobile phone के सारे फीचर, बस दो फीचर नहीं हैं, एक सिम और गूगल प्ले स्टोर इसमें शामिल नहीं होता। प्लस इसमें computer शामिल कर दिया, आप computer के सारे काम इसमें कर सकते हो। इसमें इसको O P S open pluggable specification कहा जाता है। और प्लस पेन ड्राइव के ज़रिए आप जो भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना चाहते हो इसमें कर सकते हो। तो ये इन सारी गुणों का जो कन्वर्जेंस है, जिनको मिला दिया एक पैनल में, उसको बोलते हैं interactive flat. Interactive flat panel के <clears throat> और भी नाम है, इसे जाना जाता है digital display board, LED board. जो ये जो इमेज में आप देख रहे हो कि मल्टी फंक्शनल हो गया ये ये मल्टी फंक्शनल यूज़ करने के लिए हमें मल्टी फंक्शनल मल्टी एबिलिटीज़ वाला टीचर्स भी चाहिए। आज जो टीचर इसको यूज़ करना चाहते हैं वो इस कन्फ्यूज़न में हैं कि हम I F P कौन सा ले, किस ब्रांड का ले, हमारे लिए कौन से फीचर अच्छे हैं। इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए हम आ, डिस्कस करेंगे कि कौन से ब्रांड में कौन से एलिमेंट्स हैं और कौन से फीचर हैं, किस ब्रांड में किस ब्रांड में ज़्यादा या कम फीचर।